हेलो दोस्तों, स्वागत है आपको अपने YouTube channel ARG education channel पर। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं all mathematics formula part six. तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले दोस्तों यह part-6 है, अगर आपने part 1, part 2, part 3, part 4 और पार्ट 5 नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में जाकर देख लीजिएगा, मैं उसका वहाँ पर लिंक दे दूँगा। आज मैं इसमें जानने वाला हूँ यूनिट, यूनिट के बारे में बताने वाला हूँ, यूनिट यानी इकाइयाँ के बारे में बताने वाला हूँ। लेकिन उससे पहले इस वीडियो को शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा ताकि लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। इस वीडियो में सबसे पहले हम लोग जानेंगे भारतीय मुद्रा माप। क्या जानेंगे दोस्तों? भारतीय मुद्रा माप। तो देखिए दोस्तों, 100 पैसा बराबर कितना रुपया होता है? 100 पैसा बराबर होता है एक रुपया। एक रुपया होता है दोस्तों, ये सब जानते हैं। तो ठीक एक और सवाल बन सकता है, एक रुपया बराबर कितना पैसा? एक रुपया बराबर हो जाएगा 100 पैसा, ये भी हो सकता है, एक ऐसा भी हो सकता है। 100 पैसा बराबर भी एक रुपया हो सकता है, ये तो दिया ही है। 100 पैसा बराबर एक रुपया, तो एक रुपया बराबर कितना पैसा? 100 पैसा। ऐसे भी दोनों ट्रिक से आपको याद रखना है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए, 50 पैसा बराबर 8 आना, 50 पैसा बराबर 8 आने होता है, तो 8 आने बराबर कितना पैसा? 50 पैसा। दोस्तों क्या होगा? 50 पैसा होगा। देखिए यहाँ पर दिया हुआ है 50 पैसा बराबर कह रहा है, 50 पैसा बराबर 8 आना तो होता ही है, 8 आने होता ही है। तो कह, मैं कह रहा हूँ कि 8 आने बराबर 50 पैसा होगा नहीं, 8 आने बराबर भी 50 पैसा होगा दोस्तों, 8 आने आप बराबर भी 50 पैसा होगा। ऐसे दोनों तरह से आपको याद रखना है। एक तो इधर से चलकर आप याद कर लें, ठीक इसको इधर से भी चलकर आप याद रखिएगा। आ, जैसे कि 100 पैसा बराबर 1 रुपया होता है, इस 100 पैसा बराबर 1 रुपया, तो 1 रुपया बराबर 100 पैसा, ऐसे भी आपको याद रखना है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं लोग। 25 पैसा बराबर कितना आना होता है? 4 आना होता है। 25 पैसा बराबर 4 आना होता है, तो 4 आना बराबर कितना पैसा? 25 पैसा। कितना, कितना पैसा दोस्तों? 25 पैसा। देखिए कैसे, 25 पैसा बराबर 4 आना होता है, तो 4 आना बराबर 25 पैसा। कितना पैसा है? 25 पैसा। अब देखिए दोस्तों, 12 पैसा बराबर होता है 2 आना, 12 पैसा बराबर 2 आने, तो 2 आने बराबर कितना पैसा? 12 पैसा। 2 आने बराबर कितना पैसा? 12 पैसा होगा। 2 आने बराबर 12 पैसा। ठीक है दोस्तों, ऐसे दोनों ट्रिक से आपको याद रखना है। अब देखिए दोस्तों, 19 पैसा बराबर 3 आने होता है, 19 पैसा बराबर कितना आने? 3 आने, तो 3 आने बराबर कितना पैसा? 3 आने बराबर उन्नीस पैसा होगा। कितना पैसा दोस्तों? उन्नीस पैसा हो पैसा होगा। इन दोनों तरीका से आपको याद रखना। अब देखिए छः पैसा बराबर एक आने होते हैं, छः पैसा बराबर एक आने, तो एक आने बराबर छः पैसा, ऐसे भी आपको याद रखना है। तो चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं लोग। नेक्स्ट क्या है दोस्तों? पुराने सिक्कों का हिसाब। क्या है? पुराने सिक्कों का हिसाब। चलिए देखते हैं लोग। सोलह आना बराबर कितना रुपया? एक रुपया। तो एक रुपया में कितना आना? सोलह आना। एक रुपया मिलाकर दोस्तों एक रुपया में कितना आना होता है? सोलह आना आना होता है। कितना आना होता है दोस्तों? सोलह आना होता है। और वही चार पाई बराबर कितना आना? चार पाई बराबर एक आना। चार पाई बराबर एक आना, एक आना, तो एक आना बराबर कितना पाई? चार पाई होगा दोस्तों। एक आना बराबर चार पाई होगा। ऐसे दोनों तरीकों से आपको याद रखना है। अब देखिए चौंसठ पाई एक रुपया के बराबर होता है। चौंसठ पाई, चौंसठ पाई बराबर एक रुपया। कितना रुपया दोस्तों? एक रुपया। तो एक रुपया बराबर कितना पाई? एक रुपया बराबर कितना पाई? तो चौंसठ पाई हो जाएगा। कितना पाई दोस्तों? चौंसठ पाई। ऐसे दोनों तरीकों से आपको याद रखना है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं लोग। आगे क्या है दोस्तों? अंग्रेजी की माप, लंबाई की अंग्रेजी माप। क्या है? लंबाई की अंग्रेजी माप माप। तो देखिए बारह इंच बराबर एक फीट होता है। ऐसा एक तो सवाल है, बारह इंच बराबर एक फीट। क्या है? बारह इंच बराबर एक फीट। तो एक फीट बराबर कितना इंच? बारह इंच। देखिए एक बार और रिवीजन में करवा देता हूँ। देखिए बारह इंच बराबर तो एक फीट होता ही है। बारह इंच बराबर एक फीट, एक फीट तो है ही है। तो एक फीट बराबर कितना इंच? एक फीट बराबर हो जाएगा आपका बारह इंच। कितना है बा इंच? बारह इंच। ऐसे चल के भी आपको याद करना है और ऐसे भी चल के आ, आपको याद करना है। दाएं से बाएं चल के भी और बाएं से दाएं चल के भी आपको याद करना है। अब देखिए तीन फीट बराबर होता है एक गज। कितना गज? एक गज। तीन फीट बराबर एक गज, तो एक गज बराबर कितना फीट? तीन फीट। तीन फीट बराबर एक गज, तो एक गज बराबर कितना फीट? तीन फीट। ठीक है दोस्तों, अब चलिए देखिए एक बार और रिवीजन कर देता हूँ। तीन फीट बराबर, तीन फीट बराबर एक गज, एक गज, तो एक गज बराबर कितना फीट? तीन फीट हो जाएगा। एक गज बराबर तीन फीट। ऐसे दोनों तरीका से आपको याद करना है। बाईस गज बराबर होता है एक चैन। बाईस गज बराबर कितना चैन होता है? एक चैन होता है। तो एक चैन में कितना गज? बाईस गज। एक चैन में कितना गज? बाईस गज। ऐसे दोनों देखिए बाईस गज में बाईस गज बराबर एक चैन तो होता है, एक चैन बाईस गज बराबर एक चैन। अगर एक ऐसे भी सवाल बन सकता है, एक चैन बराबर कितना गज? एक चैन बराबर बाईस गज। कितना गज दोस्तों? बाईस गज।
ऐसे भी हो सकता है। अब देखिए चालीस पोल बराबर एक फरलाग, चालीस पोल बराबर एक फरलाग, तो एक फरलाग बराबर कितना पोल, तो एक फरलाग बराबर कितना पोल हो जाएगा दोस्तों, चालीस पोल हो जाएगा। एक फरलाग बराबर चालीस पोल हो जाएगा, ऐसे भी आपको याद रखना है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं लोग। दस चैन बराबर एक फरलाग, दस चैन बराबर एक फरलाग, तो एक फरलाग बराबर कितना चैन, दस चैन। दस चैन बराबर एक फरलाग है तो एक फरलाग बराबर कितना चैन, दस चैन। आठ फरलाग बराबर जब एक मील है तो एक मील बराबर कितना फरलाग, आठ फरलाग। कितना फरलाग, आठ फरलाग दोस्तों। ये दोनों तरीका से आपको याद करना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है दोस्तों। चलिए अस्सी चैन बराबर कितना मील होता है, अस्सी चैन बराबर होता है एक मील, तो एक मील बराबर कितना चैन, अस्सी चैन। अस्सी चैन बराबर एक मील होता है तो और एक मील बराबर कितना चैन, अस्सी चैन। अब देखिए दोस्तों एक हज़ार सात सौ गज बराबर एक मील होता है। कितना मील होता है, एक मील होता है, तो एक मील बराबर कितना गज, एक हज़ार सात सौ साठ गज। एक हज़ार सात सौ साठ गज बराबर एक मील होता है, तो एक मील में कितना गज होता है, एक हज़ार सात सौ साठ गज होता है। ऐसे याद रखना है। देखिए अब तीन मील बराबर एक लीग होता है, तीन मील बराबर एक लीग, तो एक लीग बराबर कितना मील, तीन मील। एक लीग बराबर कितना मील, तीन मील। ऐसे भी आप सवाल बना सकते हैं। एक मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, एक लीग बराबर तीन मील हो जाएगा। एक मील एक लीग बराबर तीन मील, तो तीन मील बराबर कितना लीग, तीन मील बराबर एक लीग हो गया, एक लीग हो जाएगा, एक लीग हो जाएगा कि नहीं दोस्तों, एक लीग हो जाएगा। अब देखिए अब हम लोग सीखने वाले हैं लोग लंबाई की माप। क्या है दोस्तों, लंबाई की माप। तो चलिए देखते हैं लोग। देखिए लंबाई की माप यानी मेजरमेंट, मेजर मतलब मेजर मतलब लंबाई। अब देखिए दस मिलीमीटर बराबर कितना होता है, दस मिलीमीटर बराबर होता है एक सेंटीमीटर। दस मिलीमीटर बराबर कितना होता है, एक सेंटीमीटर। चलिए दोस्तों मेजर मतलब होता है मापना। दस मिलीमीटर बराबर कितना सेंटीमीटर, एक सेंटीमीटर होता है। दस मिलीमीटर बराबर कितना सेंटीमीटर, एक सेंटीमीटर। तो एक सेंटीमीटर में कितना मिलीमीटर, एक सेंटीमीटर में दस मिलीमीटर। आगे मैं बताऊंगा कि दस मिलीमीटर में एक सेंटीमीटर कैसे आया और एक सेंटीमीटर में दस मिलीमीटर कैसे आया, ये दोनों बताऊंगा। क्या बताऊंगा, दस मिलीमीटर में एक सेंटीमीटर कैसे आया और एक सेंटीमीटर में दस मिलीमीटर कैसे आया, ये आगे मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए आगे देखिए, दस सेंटीमीटर में एक डेसीमीटर होता है, दस सेंटीमीटर में एक डेसीमीटर, तो एक डेसीमीटर में कितना सेंटीमीटर, दस सेंटीमीटर। एक डेसीमीटर में कितना सेंटीमीटर, दस सेंटीमीटर। अब देखिए दस सेंटीमीटर में एक मीटर होता है, दस सेंटीमीटर में एक मीटर, तो एक मीटर में कितना डेसीमीटर, दस डेसीमीटर। कितना डेसीमीटर दोस्तों, दस डेसीमीटर। देखिए एक दस डेसीमीटर में एक मीटर होता है तो एक मीटर में कितना डेसीमीटर, दस मीटर, दस डेसीमीटर। तो ये आपको याद रखना है। अब देखिए दस मीटर में एक डेकामीटर होता है, दस मीटर बराबर एक डेकामीटर, तो एक डेकामीटर बराबर कितना मीटर, दस मीटर। कितना मीटर दोस्तों, दस मीटर। ये आपको याद रखना है। अब चलिए दस डेकामीटर बराबर होता है एक हेक्टोमीटर, दस डेकामीटर बराबर एक हेक्टोमीटर, तो एक हेक्टोमीटर बराबर कितना डेकामीटर, दस डेकामीटर। कितना डेकामीटर दोस्तों, दस डेकामीटर। ये दोनों तरीका से आपको याद रखना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है दोस्तों। देखिए अब देखिए आगे देखिए, दस हेक्टोमीटर बराबर होता है एक किलोमीटर, दस हेक्टोमीटर बराबर कितना किलोमीटर, एक किलोमीटर। तो दस एक किलोमीटर बराबर कितना हेक्टोमीटर, दस। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, देखिए दस हेक्टोमीटर बराबर एक किलोमीटर तो होता ही है, एक किलोमीटर होता ही है। तो एक किलोमीटर बराबर कितना हेक्टोमीटर, दस हेक्टोमीटर। कितना हेक्टोमीटर दोस्तों, दस। अब चलिए दोस्तों आगे चलिए, एक मीटर बराबर कितना सेंटीमीटर, सौ सेंटीमीटर। एक मीटर बराबर सौ सेंटीमीटर, तो सौ सेंटीमीटर में कितना मीटर, सौ सेंटीमीटर में कितना मीटर, एक मीटर। और एक हज़ार मीटर में एक किलोमीटर होता है, तो एक किलोमीटर में कितना मीटर, एक हज़ार मीटर। कितना मीटर दोस्तों, एक हज़ार मीटर। ये दोनों तरीका से आपको याद रखना है। तो चलिए अब मैं वो ट्रिक बताता हूँ। चलिए देखिए, यही वो ट्रिक है, ये ट्रिक नहीं है। देखिए तो ये आपको याद करना है। क्या याद करना है, मिली सेंटी डेसीमीटर। मीटर में आप ग्राम भी जोड़ सकते हैं, ग्राम, ग्राम और लीटर भी जोड़ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, ये भी जोड़ सकते हैं। उसके बाद डेका हेक्टो किलो, इससे आप तीन तरह की चीज़ों को ना माप सकते हैं। ग्राम में यानी वेट माप सकते हैं, दूसरा मीटर यानी लंबाई माप सकते हैं, तीसरा लीटर यानी द्रव्य को माप सकते हैं। इस सूत्र से देखिए आपको क्या करना है, जब आप नीचे से ऊपर आएंगे, ऐसे आएंगे तो क्या करेंगे, डिवीजन करेंगे लोग। क्या करेंगे लोग, डिवीजन यानी भाग देंगे लोग। अब देखिए जब आप ऊपर से नीचे जाएंगे, ऊपर से नीचे, तो क्या करेंगे लोग, मल्टीप्लाई करेंगे लोग। मल्टीप्लाई क्या करेंगे लोग, मल्टीप्लाई करेंगे लोग। तो चलिए मैं बताता हूँ, अगर आपको एक किलोमीटर में कितना मीटर होता है यह निकालना हो तो क्या करेंगे लोग, मल्टीप्लाई। देखिए किलोमीटर से हमें मीटर निकालना है तो हम किधर जा रहे हैं, ऊपर की ओर जा रहे हैं। ऊपर की ओर जा रहे हैं तो हमें क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। क्या करना है दोस्तों, मल्टीप्लाई करना है। तो एक किलोमीटर में हमें क्या निकालना है, एक किलोमीटर में किलोमीटर, एक किलोमीटर में कितना मीटर निकालना है, मीटर ही निकालना है दोस्तों। एक किलोमीटर में कितना मीटर निकालना है यह निकालना है। तो देखिए दोस्तों अब आपको क्या करना है, एक किलोमीटर, एक किलोमीटर है दोस्तों, तो एक मल्टीप्लाई, अब इसे छोड़कर इसे एक मान लीजिए और देखिए यहाँ से कितना जीरो है, वन टू थ्री जीरो है। कितना जीरो है दोस्तों, थ्री जीरो है। तो इस पे क्या जीरो बैठा देंगे, थ्री जीरो बैठा देंगे। अब लिखिए, अब मल्टीप्लाई कीजिए, कितना हो जाएगा, एक हज़ार हो जाएगा, एक हज़ार मीटर हो जाएगा दोस्तों। ऐसे आप निकाल सकते हैं। देखिए एक किलोमीटर में कितना मीटर? एक हज़ार मीटर। कितना मीटर दोस्तों? एक हज़ार मीटर। आप ऐसे भी देख सकते हैं, देखिए एक इसे मान लीजिए और एक दो तीन, तीन जीरो बैठा दीजिए, कितना मीटर? एक हज़ार मीटर। कितना मीटर दोस्तों? एक हज़ार मीटर आपका हो गया। अब देखिए मैं दूसरा, दूसरा प्रश्न लेता हूँ। एक किलोमीटर में कितना डेकामीटर? एक किलोमीटर में कितना डेकामीटर? तो हो जाएगा वन टू, एक पर टू जीरो बैठाएंगे तो कितना? सौ डेकामीटर। कितना? सौ डेकामीटर। यही आप मान लीजिए एक मीटर में आपको निकालना है कितना किलोमीटर। तो हम देखिए अब ऊपर से हम क्या आ रहे हैं, नीचे आ रहे हैं, तो नीचे आने पर क्या करना है, डिवीजन करना है। डिवीजन करना है दोस्तों। तो देखिए डिवीजन कीजिए, एक मीटर, एक मीटर में हमें क्या निकालना है, किलोमीटर निकालना है। ठीक है दोस्तों, किलोमीटर निकालना है, यही ना निकालना है। तो देखिए एक मीटर कितना है, देखिए यहाँ से वन टू थ्री, ये एक मान लीजिए तीन जीरो बैठा दिए, कितना? एक हज़ार। कितना हो जाएगा? एक अपॉन टेन हो जाएगा। एक अपॉन कितना हो जाएगा? टेन हो जाएगा। अब देखिए मान लीजिए दस मीटर में, दस मीटर में, दस मीटर में कितना किलोमीटर निकालना हो, कितना किलोमीटर? तो देखिए दस अपॉन एक और one two three zero, one two three zero कितना आ जाएगा, कितना आ जाएगा दोस्तों? सौ किलोमीटर। कितना किलोमीटर? दस मीटर में कितना किलोमीटर? सौ किलोमीटर। ऐसे आपको निकालना है, तो आप निकाल लीजिएगा लो। ऐसे ऐसे में आप मिलीमीटर से डेसीमीटर भी निकाल सकते हैं। एक मिलीमीटर में कितना डेसीमीटर, चाहे दो मिलीमीटर में कितना डेसीमीटर, ऐसे भी आप निकाल सकते हैं। दस मिलीमीटर में कित, दस मीटर में कितना किलोमीटर, दस किलोमीटर में कितना मीटर, ऐसे भी आप निकाल सकते हैं। दस डेकामीटर में कितना हेक्टोमीटर, कितना हेक्टोमीटर, और दस सेंटीमीटर में कितना डेसीमीटर, ये आप सब निकाल सकते हैं। निकाल कर ट्राई कीजिएगा लोग। तो चलिए आगे बढ़ते हैं लोग। अब हम लोग देखते हैं मात्रा की माप। मात्रा की माप यानी दस मिलीग्राम में कितना सेंटीमीटर, ए, ग्राम में भी आप दोस्तों निकाल सकते हैं। तो चलिए मैं ग्राम में भी निकाल कर यहाँ पे दिखाता हूँ। आप मान लीजिए ये हटा दीजिए, ये क्या हो जाएगा, मान ग्राम हो गया, ये क्या हो गया, ग्राम हो गया। तो ऐसे भी आप निकाल सकते हैं। नीचे से ऊपर आएंगे तो डिवीजन का उपयोग होगा, और ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर जाएंगे तो मल्टीप्लाई का, और नीचे से ऊपर आ जाएंगे तो डिवीजन का क्या हो जाएगा, डिवीजन का और इसे मल्टीप्लाई का। ठीक है दोस्तों, और फिर वही ट्रिक निकाल कर आप ग्राम और लीटर में भी आप माप सकते हैं। ठीक है दोस्तों, ग्राम और लीटर में भी आप माप सकते हैं, माप कर देख लीजिएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं लोग। दस मिलीग्राम में एक सेंटीग्राम, कितना ग्राम? एक सेंटीग्राम। तो दस सेंटीग्राम में कितना मिलीग्राम? दस मिलीग्राम। कितना मिलीग्राम दोस्तों? दस मिलीग्राम। और दस सेंटीग्राम में एक डेसीग्राम, तो दस, एक डेसीग्राम में कितना सेंटीग्राम? दस सेंटीग्राम। कितना सेंटीग्राम दोस्तों? दस सेंटीग्राम। अब देखिए दस सेंटीग्राम में एक ग्राम, कितना ग्राम है दोस्तों? एक ग्राम। तो एक ग्राम में कितना डेसीग्राम? दस डेसीग्राम। कितना डेसीग्राम दोस्तों? दस डेसीग्राम। दस ग्राम में एक डेकाग्राम, दस ग्राम में एक डेकाग्राम, तो एक डेकाग्राम में कितना ग्राम? दस ग्राम। एक डेकाग्राम में कितना ग्राम? दस ग्राम।
चलिए दोस्तों मैं आपको एक बार बता भी देता हूँ वो इस, इस ट्रिक पे एक बार बता भी देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे मान लीजिए ग्राम है, ग्राम है, ठीक है दोस्तों। आपको निकालना हो एक किलोग्राम में कितना ग्राम, तो एक किलोग्राम में, एक किलोग्राम में, एक किलोग्राम में कितना ग्राम, ग्राम ही निकालना है दोस्तों। ग्राम निकालना है तो क्या करेंगे, एक multiply one upon one two three, three zero है, थ्री जीरो बैठा देंगे, कितना ग्राम था, एक हज़ार ग्राम। कितना ग्राम दोस्तों, एक हज़ार ग्राम। ऐसे आप निकाल सकते हैं। इस पे मीटर पे भी, लीटर पे भी आप निकाल सकते हैं। लीटर मान लीजिए यहाँ पे लीटर है, ठीक है दोस्तों। तो देखिए एक किलो लीटर, एक किलो लीटर में कितना लीटर, तो एक किलो लीटर में, एक किलो लीटर में कितना लीटर निकालना हो, कित लीटर निकालना हो, लीटर ही नहीं निकालना है। तो चलिए, तो एक मल्टीप्लाई एक पर कितना है zero, one two three zero, तो कितना हो जाएगा एक हज़ार लीटर। कितना लीटर हो जाएगा, एक हज़ार लीटर। अब देखिए उसके विपरीत करते हैं लोग, नीचे से ऊपर क्या करेंगे लोग, ऊपर से नीचे आ जाएगा तो डिवीजन करेंगे लोग। तो मान लीजिए एक लीटर आपको निकालना हो, एक लीटर में कितना किलोमीटर, क्या निकालना हो, कितना लीटर, किलो लीटर, ठीक है दोस्तों, किलो लीटर निकालना हो, किलो लीटर। तो देखिए एक अपॉन क्या हो जाएगा, वन, वन पर one two three zero, one पर वन टू थ्री जीरो, क्या हो जाएगा, वन अपॉन हंड्रेड, वन बटे एक बटे थाउजेंड, एक, एक हज़ार। ऐसे आप निकाल सकते हैं लोग। लीटर पे भी निकाला, ग्राम पे भी निकाला और मीटर पे भी निकाला, आप सब पे निकाल सकते हैं लोग इसी ट्रिक पे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं लोग। अब देखिए दस डेकाग्राम में एक हेक्टोग्राम, तो एक हेक्टोग्राम में कितना डेकाग्राम, दस डेकाग्राम। कितना डेकाग्राम दोस्तों, दस डेकाग्राम। अब चलिए आगे बढ़ते हैं लोग। आगे क्या है देखिए दस किलोग्राम में एक क्विंटल होता है। कितना क्विंटल, एक क्विंटल। तो एक क्विंटल में कितना किलोग्राम, दस किलोग्राम, ए सॉरी दोस्तों सौ किलोग्राम। कितना किलोग्राम, सौ किलोग्राम। दस क्विंटल में एक टन होता है, दस क्विंटल मिलाकर एक टन होता है। तो एक टन में कितना क्विंटल, तो दस क्विंटल। एक टन में कितना क्विंटल, दस क्विंटल। कितना क्विंटल दोस्तों, दस क्विंटल। ठीक है दोस्तों, ये आपको याद रखना है। अब देखिए तरल पदार्थ का आयतन क्या निकालना हो, तरल पदार्थ का आयतन की माप निकालना हो पदार्थ का। तो चलिए देखिए सॉरी दोस्तों यहाँ पे लीटर रहेगा। अब देखिए आगे बढ़िए, दस मिलीलीटर में एक सेंटीलीटर होता है। कितना लीटर होता है, एक सेंटीलीटर होता है। तो एक सेंटीलीटर में कितना मिलीलीटर, दस मिलीलीटर। कितना मिलीलीटर दोस्तों, दस मिलीलीटर। अब देखिए आगे बढ़िए, दस सेंटीलीटर में एक डेसीलीटर होता है। कितना डेसीलीटर, एक डेसीलीटर। तो एक डेसीलीटर में कितना सेंटीलीटर, दस सेंटीलीटर। कितना सेंटीलीटर दोस्तों, दस सेंटीलीटर। और दस सेंटीलीटर में एक लीटर होता है, दस सेंटीलीटर में एक लीटर होता है। तो एक लीटर में कितना से डेसीलीटर, दस डेसीलीटर। कितना लीटर डेसीलीटर दोस्तों, दस डेसीलीटर। ये आपको याद रखना है दोनों तरीका से। अब देखिए दोस्तों दस लीटर बराबर एक डेका लीटर होता है। तो एक डेका लीटर कितना लीटर, एक डेका लीटर बराबर कितना लीटर, तो दस लीटर।
अब देखिए दस डेका लीटर बराबर एक हेक्टोलीटर होता है, दस डेका लीटर बराबर एक हेक्टोलीटर होता है, तो एक हेक्टोलीटर बराबर कितना डेका लीटर? दस डेका लीटर। कितना डेका लीटर दोस्तों? दस डेका लीटर। अब देखिए दस हेक्टोलीटर बराबर होता है एक किलोलीटर, दस हेक्टोलीटर बराबर कितना किलो कीलोलीटर? एक किलोलीटर। तो एक किलोलीटर बराबर कितना हेक्टो हेक्टोलीटर? तो दस हेक्टोलीटर। ये आपको याद रखना है। ये एक बार और रिवीजन कर लेते हूँ। दस डेका लीटर बराबर होता है एक हेक्टोलीटर, तो एक हेक्टोलीटर बराबर कितना डेका लीटर? दस डेका लीटर। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे क्या है, दस मिलीलीटर बराबर होता है एक लीटर, दस सॉरी दोस्तों एक हज़ार मिलीलीटर बराबर कितना लीटर? एक लीटर। एक हज़ार मिलीलीटर बराबर कितना लीटर? एक लीटर। सॉरी दोस्तों ये वन अपॉन हंड्रेड होगा। क्यों होगा? क्योंकि मैं ऊपर से क्या, ऊपर से नीचे आ रहा हूँ। जब ऊपर से नीचे आ रहा हूँ तो क्या होगा? डिवीजन होगा दोस्तों। क्या होगा? डिवीजन होगा। और जब ऊपर से नीचे जाऊंगा तो क्या होगा? मल्टीप्लाई होगा, उस सूत्र पे मल्टीप्लाई होगा, वही सूत्र है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अंग्रेजी एवं मैट्रिक मापों में संबंध, अंग्रेजी एवं मैट्रिक मापों में संबंध। तो चलिए दोस्तों एक इंच बराबर होता है two point five four centimetre, two point five four centimetre, एक इंच बराबर two point five four centimetre. अब देखिए आगे बढ़िए, एक सेंटीमीटर बराबर होता है जीरो दशमलव three nine three seven inch, zero दशमलव three nine three seven inch. एक सेंटीमीटर बराबर कितना इंच? जीरो दशमलव three nine three seven inch होता है। तो अब आगे बढ़िए, एक फीट बराबर होता है जीरो दशमलव थ्री, कितना होता है? जीरो दशमलव थ्री जीरो फोर एट। एक फीट बराबर इतना मीटर होता है। आपको याद रखना है दोस्तों, ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें मैं छांट छांट कर ही लिखा हूँ, टाइप किया हूँ। अब देखिए दोस्तों एक फीट बराबर जीरो दशमलव थ्री जीरो फोर एट मीटर होता है, तो एक गज बराबर कितना मीटर? जीरो दशमलव nine one four three nine nine metre. कितना मीटर? जीरो दशमलव nine one four three nine nine metre होता है एक गज बराबर। ठीक है दोस्तों, ये आपको याद रखना है। अब देखिए दोस्तों एक मील बराबर कितना किलोमीटर? एक मील बराबर वन दशमलव six zero three nine kilometre. कितना किलोमीटर दोस्तों? वन दशमलव six zero three nine kilometre. ये आपको याद रखना है। अब देखिए एक मीटर बराबर कितना इंच? एक मीटर बराबर कितना इंच? थ्री नाइन थर्टी नाइन दशमलव थ्री सेवन इंच होता है। कितना? थर्टी नाइन दशमलव थ्री सेवन इंच एक मीटर बराबर होता है। ये ये दोस्तों गलत से टाइप हो गया। अब देखिए एक डेसीमीटर बराबर होता है चार इंच। एक डेसीमीटर बराबर कितना इंच? चार इंच। एक डेसीमीटर बराबर कितना इंच दोस्तों? तो चार इंच। एक किलोमीटर बराबर होता है पाँच बटे आठ मील। कितना मील होता है? एक किलोमीटर बराबर कितना मील? पाँच बटे आठ मील। कितना मील दोस्तों? पाँच बटे आठ मील। या फिर जीरो दशमलव six two one four मील, या फिर जीरो दशमलव six two one four मील। कितना मील? एक किलोमीटर में कितना मील? पाँच बटे आठ मील, या फिर जीरो दशमलव six two one four मील। और कितना गज होता है एक किलोमीटर में?
एक हज़ार नौ सौ, एक हज़ार तिरानवे दशमलव सिक्स वन थ्री थ्री गज। कितना गज? तो चलिए दोस्तों एक एक बार और रिवीजन कर लेते हैं। एक किलोमीटर में पाँच बटे आठ मील होता है। कितना मील होता है? पाँच बटे आठ मील। और दशमलव में जीरो दशमलव six one one six two one four मील होता है। और एक किलोमीटर में वन जीरो नाइन थ्री यानी एक हज़ार तिरानवे दशमलव सिक्स वन थ्री थ्री गज होता है। एक किलोमीटर में इतना गज होता है, आपको याद कर लीजिएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे क्या है? लंबाई या दूरी की इकाई, लंबाई या दूरी की इकाई। बारह इंच बराबर क्या होता है? एक फीट होता है। बारह इंच बराबर एक फीट और तीन फीट बराबर भी एक गज होता है। तीन फीट बराबर एक गज और बारह इंच बराबर बारह इंच बराबर एक फीट और तीन फीट बराबर एक गज और दो सौ बीस गज बराबर एक फरलांग, दो सौ बीस गज बराबर एक फरलांग और सत्रह सौ साठ गज बराबर कितना मील? एक मील। सत्रह सौ साठ, सत्रह सौ साठ गज बराबर एक मील, सत्रह सौ साठ गज बराबर एक मील और आठ फरलांग बराबर कितना मील? एक मील। आठ फरलांग बराबर एक मील और अठारह इंच एक हाथ, अठारह इंच बराबर एक हाथ और आठ फरलांग बराबर एक मील और एक इंच बराबर टू दशमलव फाइव फोर सेंटीमीटर, टू दशमलव फाइव फोर सेंटीमीटर। देखिए अब आगे बढ़िए, आगे क्या है? एक फीट बराबर इकतीस सेंटीमीटर, एक फीट बराबर इकतीस सेंटीमीटर और आठ मील बराबर आठ किलोमीटर, आठ मील बराबर आठ किलोमीटर, आठ मील में कितना किलोमीटर? आठ किलोमीटर। अब देखिए जीरो दशमलव zero six one two one मील बराबर एक हेक्टोमीटर, कितना मीटर? एक हेक्टोमीटर। अब देखिए जीरो दशमलव six two one four मील बराबर एक किलोमीटर, कितना किलोमीटर? एक किलोमीटर। तो चलिए दोस्तों जीरो दशमलव six one two four मील बराबर कितना? एक किलोमीटर। कितना किलोमीटर दोस्तों? एक किलोमीटर। और जीरो दशमलव zero six two one मील बराबर कितना हेक्टोमीटर? एक हेक्टोमीटर। दोस्तों ये आपको याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं लोग। आगे क्या है दोस्तों? एक मील बराबर वन दशमलव सिक्स, वन दशमलव सिक्स जीरो नाइन किलोमीटर। कितना किलोमीटर? वन दशमलव सिक्स जीरो नाइन किलोमीटर एक मील में, एक मील में वन दशमलव सिक्स जीरो नाइन किलोमीटर। अब देखिए दोस्तों एक गज बराबर जीरो दशमलव नाइन वन फोर, जीरो दशमलव नाइन वन फोर मीटर होता है। कितना दोस्तों? जीरो दशमलव नाइन वन फोर एक गज में होता है। अब देखिए दोस्तों जीरो दशमलव zero three nine four inch बराबर होता है एक मिलीमीटर। कितना मिलीमीटर? एक मिलीमीटर। और जीरो दशमलव three nine three seven inch बराबर कितना सेंटीमीटर? एक सेंटीमीटर। कितना सेंटीमीटर दोस्तों? एक सेंटीमीटर। और अब देखिए नेक्स्ट देखिए थ्री दशमलव नाइन थ्री सेवन इंच बराबर होता है एक डेसीमीटर। कितना डेसीमीटर दोस्तों? एक डेसीमीटर। ये आपको याद रखना है। अब देखिए थ्री नाइन यानी थर्टी नाइन दशमलव three seven zero eight inch बराबर कितना मीटर? एक मीटर होता है दोस्तों। कितना मीटर? एक मीटर। ये आपको याद रखना है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे क्या है दोस्तों? समय की माप, समय की माप, समय की माप अब हम जानने वाले हैं दोस्तों। तो चलिए देखिए साठ सेकंड बराबर एक मिनट, तो एक मिनट में कितना सेकेंड? अगर आपसे ये अभी कोई पूछे एक मिनट में कितना सेकेंड, साठ सेकेंड। आगे वाले में जितना भी मैं बताया हूँ वो आप उल्टा करके भी सूत्र बना सकते हैं। एक मिनट में साठ सेकेंड और साठ मिनट में एक घंटा, तो एक घंटा में कितना मिनट, साठ मिनट, ठीक है दोस्तों। अब देखिए एक दिन में चौबीस घंटा, तो चौबीस घंटा में कितना दिन, एक दिन होता है, तो एक दिन में कितना घंटा, चौबीस घंटा, ठीक है। देखिए सात दिन में एक सप्ताह, सात दिन इक्वल टू एक सप्ताह, तो एक सप्ताह में कितना दिन, सात दिन, एक सप्ताह में कितना दिन, सात दिन, तो सात दिन में कितना सप्ताह, एक सप्ताह होता है। तो पंद्रह दिन में एक पक्ष, पंद्रह दिन एक पक्ष, एक पक्ष में कितना दिन, पंद्रह दिन। ये आपको दोनों तरीका से एक ऐसे चलकर ये तो दिया ही हुआ है, देखिए एक ऐसे भी याद करना और ठीक इसके विपरीत याद करना है, ठीक है दोस्तों। ये दोनों तरीके से आप याद कर ले, जो भी मैंने नहीं बताया वो भी आप याद कर सकते हैं। देखिए तीन सौ पैंसठ दिन बराबर एक वर्ष, एक वर्ष में कितना दिन, तीन सौ पैंसठ दिन, और तीन सौ पैंसठ दिन में कितना वर्ष, एक वर्ष, ठीक है। अब देखिए बावन सप्ताह इक्वल टू एक वर्ष, बावन सप्ताह में एक वर्ष, तो एक वर्ष में कितना सप्ताह, बावन सप्ताह। तीस दिन में एक महीना, तो एक महीना में कितना दिन, तीस दिन, तीस इकतीस होता है। अब देखिए दोस्तों बारह महीना में एक वर्ष, बारह महीना एक वर्ष, बारह महीना बराबर एक वर्ष, तो एक वर्ष में कितना महीना, बारह महीना, बारह महीना में कितना वर्ष, एक वर्ष, तो एक वर्ष में कितना महीना, बारह महीना, ठीक है दोस्तों। अब देखिए बारह वर्ष मिलाकर एक युग होता है, बारह वर्ष एक युग, एक युग में कितना वर्ष होता है, एक युग में कितना वर्ष, बारह वर्ष, ठीक है दोस्तों। एक युग में कितना वर्ष, बारह वर्ष, और दस वर्ष में कितना दशक, कितना दशक, एक दशक, दस वर्ष में एक दशक होता है, तो एक दशक में, एक दशक में दस वर्ष, ठीक है दोस्तों, ये आपको याद रखना है। दस वर्ष में एक दशक, तो एक दशक में दस वर्ष में एक दशक, तो एक दशक दशक में दस वर्ष, ठीक है दोस्तों। अब चलिए दस वर्ष में एक शताब्दी होता है, दस वर्ष में एक शताब्दी, तो एक शताब्दी में सौ वर्ष, सॉरी दोस्तों सौ वर्ष में एक शताब्दी, तो एक शताब्दी में कितना वर्ष, सौ वर्ष, ठीक है दोस्तों। सौ वर्ष मिलाकर एक शताब्दी होता है, सौ वर्ष में एक शताब्दी बनता है। देखिए अब आगे बढ़िए, एक लगी में आठ दशमलव, एक लगी आठ दशमलव टू फीट, एक लगी बराबर आठ दशमलव टू फीट, तो आठ दशमलव टू फीट बराबर कितना लगी, एक लगी होता है, ठीक है दोस्तों। ऐसे भी आपको याद करना है। तो चलिए देखिए एक लगी, एक लगी एक लगी मल्टीप्लाई एक लगी क्या हो जाएगा, एक लगी का स्क्वायर, ठीक है दोस्तों, एक्स स्क्वायर होगा इक्वल टू, या फिर एक लगी का स्क्वायर, या फिर क्या होगा, एक धूर, दो लगी मिलाकर एक धूर होता है, दो लगी मिलाकर क्या होता है, एक धूर होता है। तो आठ दशमलव टू फाइव और आठ दशमलव टू फाइव मिलाकर क्या होता है, एक धूर होता है। क्या होता है दोस्तों, एक धूर होता है। अब देखिए बीस धूर बराबर एक कट्ठा, एक कट्ठा में कितना धूर, बीस धूर होता है, एक कट्ठा में कितना धूर, बीस धूर, तो बीस धूर में कितना कट्ठा, एक कट्ठा, ठीक है दोस्तों। ऐसे भी आपको याद रखना है। देखिए बीस कट्ठा में एक बीघा, बीस कट्ठा में एक बीघा, तो एक बीघा में कितना कट्ठा, बीस कट्ठा, तो बीस कट्ठा में एक बीघा, ठीक है दोस्तों। ऐसे भी आपको याद रखना है। देखिए अब देखिए दोस्तों, एक दशमलव छः बीघा में एक एकड़ होता है, एक दशमलव छः बीघा में एक एकड़ होता है, तो एक एकड़ में कितना बीघा, एक दशमलव छः बीघा होता है। अब देखिए एक एकड़ में बत्तीस कट्ठा होता है, क्या होता है, बत्तीस कट्ठा, एक एकड़ में बत्तीस कट्ठा, तो बत्तीस कट्ठा में कितना एकड़, एक एकड़। ठीक है दोस्तों, ऐसे भी आपको दोनों तरीके से याद रखना है। एक एकड़ में चार सौ, चार हज़ार आठ सौ चालीस वर्ग गज होता है, तो चार हज़ार आठ सौ चालीस वर्ग गज में कितना एकड़, तो एक एकड़ होता है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, धन्यवाद।